उत्तरपरदेश के अम्रोहा में हुई हत्या की गुथी पुलिस ने सुलजा ली है पुलिस ने तीन आरोपियों को काबू कर लिया है आपको बता दे कि मृतक ओटो रिक्षा चालक था एक दूसरे अन्य ओटो चालक ने अपने साथियों के साथ मिलकर योजना बना कर उसके हत और चालकों में सवारी बैठने को लेकर जगडा हुआ था जिसकी यह ओटो चालक रंजिश पाले हुए था अम्रोहा के गजरोला थाना प्रभारी की माने तो थाना शेतर के गाउं कुंदेना चक में एक यूवक का शव मिला था जिसकी पहचान गाजियाबाद के लोनी के रहने वाले अनमोल के रूप में हुई थी पुलिस ने तफ्तेश में पता लगाया कि अनमोल दिल्ली में ओटो रिक्षा चलाता था और उसका ओटो रिक्षा चलाते समय बीते चार महीने पहले अपने साथी यश्पाल के साथ सवारी बिठाने को लेकर जगडा हो गया था और अनमोल ने यश्पाल से 700 रुपई चीन लिये थे बस इसी बात का बदला लेने के लिए यश्पाल ने पूरी कहानी रच्डा ली और अनमोल की हत्या का प्लान बना डाला और यश्पाल ने इसके लिए अपने साथी धारा और नन्ने की मदद ली और अनमोल के ओटो को छेसर उपए में गंगा नहाने के लिए ब्रस घाट के लिए बुक किया जहां गंगा सनान के बाद उन्होंने अनमोल से बताया कि वह लोग गाउं को देना चक जाना चाहते हैं जिसके बाद अनमोल को लेकर गाउं चम दिये जैसे ही वो लोग गाउं के रास्ते पर पहुँचे तो आरोपियों ने पेशाप का बहाना कर थ्री वीलर को रुकवा लिया और अनमोल की बस के डंडों से पीट-पीट कर वतार से गला घोट कर हत्या कर दी और लाश को एक खेत में फैक कर गाउं पहुँच गए साथी हत्या में इस्तमाल किये गए डंडे और अन्य समान को जंगल में फेक दिया और वापस गाजिया बाद चले गए इस पूरे मामले में पुलिस ने खुलासा करते हुए तीनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया है जिनके नाम में यश्पाल और राम अवतार है पुलि सब्सक्राइग जरोला में 27 अगस्त को ग्राम कुदेना चत में एक अग्यात की लास मिली थी जिसका पंच्यातनामा करने के बाद पुस्मार्टम के लिए भेज दिया गया था विवेचना से प्रकास में आया है कि यह व्यक्ति और रिक्सा चलाता था और गाजियाबाद ल इसी को लेकर योजना बना कर इन लोगों ने कुदेना चेक में लेया कि इसकी हट्या कर दी और हट्या करने के बाद लास को नहीं छोड़ कर भाग गये थे इन दोनों विक्टियों को गितार कर लिया गया है इनके पास से खून सनी कपड़े पसा आला का बरामत कर लिए है मिजिक कर वाई की जा रही है राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज